हर्याना की कुरूश शेत्र में किसानों और सरकार में बाच्चित विफल होने के बाद उन्होंने जम्मू दिली नेशनल हाईवे चुम्मालिस पर पिपली के पास जाम लगा दिया है किसान फ्लाइ ओवर और सर्विस रोड बंद कर लाठिया लेकर हाईवे पर बैढ गए हैं हाईवे के उपर ट्रेक्टर खड़े कर दिये गए हैं पुलिस ने जाम के चलते वहानों के रूट डाइवर्ट किये हैं किसान नेता राकेश टिकेट ने कहा पिपली अनाच मंडी में MSP महा पंचैट में फैसला लिया गया कि हम अपनी मांगे माने जाने तक हाईवे को बंद रखेंगे अतसभी प्रदेशों की एकाई अग्रीम सुषना तक कुरुष चेतर पर नजर बनाए रखें और अगले आदिश का इंतिजार करें सरकार की है दमनकारी नीती देश का अंड़दाता बरदाश नहीं करेगा इससे पहले किसान नेताओं ने कहा कि दो बार प्रशासन से बात चित हुई है उन्होंने सीएम से करणाल में बात करने का भरुसा दिया लेकिन फिर वहां की वे चले गए इसे साफे की सरकार पूरे मामले को लेकर गंबिन नहीं है इसलिए लाठी डंडे पड़े या जेल भेजे अब हाईवे जाम किया जाएगा किसानों की सूरज मुखी को लेकर MSP दिलाओ किसान बचाओ रेली है इसमें हर्याना के अलावा राजिस्तान, पंजाब, उत्राखंड, हिमाचल प्रदेश और यूपी से हजारों की संक्या में किसान पहुचे किसान सूरज मुखी पर MSP और किसान निता गुर्णाम, चडूनी और दूसरे निताओं की रिहाई की मांग कर रहे है इसी के साथ बने रहे है, राजिनामा डिवी के साथ, ता निवाद